तो आधाब नवस्कार को डिनिंग सच्छा काल एक बार फिर आप तुमान लों का स्वागत है क्रैम तक की कहानी की इस एपिसोड में उम्मीद पूरी फैमली अच्छी होगी इसी कहानी के एपिसोड में बहुत पहले मैंने कहानी सुनाई थी आपको ऑपरेशन थंडर बिस्ता है और कैसे वहां से अपने लोगों को जिनको हाईजेक करके एरपोर्ट पर रखा गया था उनको छुड़ा कर ले जाता है कैसे प्लेन कितनी कम उंचाई पर उड़ती है कैसे वहां की आर्मी को धोका दिया जाता है और फिर बंदकों को बिना खुन खराबे के छु तोड़ा सा रिकॉल उस कहानी को लेकर ऑपरिशन थंडर बोल्ट बात 27 जून 1976 की है 27 जून 1976 की है इसराइल की राजधानी तेल अबीब से एक एयर फ्रांस की एर क्राफ्ट रोती है जिसमें करीब 246 पैसेंजर थे और क्रू मेंबर थे 12 तो इन में से करीब 100 के आसपास इस इसराइली सिटिजन थे बागी अलग लग देशों के थे करीब देड़ घंटे की उड़ान के बाद तेल अवीव से एयर फ्रांस की उड़ान एथेंस पहुंचती है एथेंस में 58 पैसेंजर और इस प्लेन में सवार होते हैं और उनहीं में से चार टेरिस थे इन में से दो इनी लिबरेशन आर्मी के थे और दो जर्मन के रिवलुशनरी ब्रिगेट से थे यह चार उस प्लेन में एथेंस में बैठते हैं प्लेन को यहां से पैरिस जाना था और उसके बाद जैसी ही एथेंस यह फ्लाइट उड़ती है फ्रांस की राजधानी पैरिस के लिए अचा प्लेन पूरीतरह से आतंगवाजियों कि चार आतंगवाजियों के कब्जे में था मैं सबसे पहले लीबिया के एक शहर बेंगाजी पहुंसते वहां पर रिवियूलिंग होती है पप्लेन में तेल भरा जाता है और पिर यह कहा जाता कि अगर नहीं घरो गेन को मार देंग에 तो लीबिया की जो अथरिटी है वो उनको इजादत दे देती है तेल भर दिया जाता है फिर वहाँ पे करीब साथ घंटे तक ये लोग रुकते हैं कुछ बात्चीत होती है कि अपलेन को कहा ले जाए और आखिर में ये लोग वहाँ से फिर इस प्लेन को किसी अरब के देश में ले जाना चाहते थे क्योंकि उन्हें मालूम था कि इसराइलियों के साथ अरब मुलक के रिश्टे अच्छे है नहीं तो शायद वो लेंडिंग की अजाज़त दे देंगे लेकिन काफी बात्चीत और घूमने के बाद भी किसी अरब देश ने अपने अच्छे अंजाम को न देखते हैं कि इसका अलग असर हो सकता है उस प्लेन को उतरने की इजाज़त नहीं दी प्लेन हवा में जमीन पे को उतरने की इजाज़त नहीं दे रहा है आतंकवादी परिशान और इसके बाद 28 जून नेकस्ट ए है 27 जून को ये हाईजेक हुआ था गरीब दोपहर तीन बजे इस प्लेन को लेकर ये आतंकवा दी पहुचते हैं यूगांडा यूगांडा के अंतबे एरपोर्ट पर और उस वक्त यूगांडा पर डिक्टेटर शिप इदी अमीन उसकी भी कहानी मैंने आपको सुनाई है इदी अमीन के बहुत सारे किस्से हैं आदम खोर वाला भी किस्सा है तो इदी अमीन उस वक्त वहां का डिक्टेटर ताना शाथ था और इदी अमीन बाकाइदा एंतबे एरपोर्ट पर इस प्लेन को उतरने की ना सिर्फ इजास्त देता है बलकि हाईजेकर्स के सारी मांग मानता है उनको सारी सहुलियत देता है यहां तक कि उन हाईजेकर्स की निगरानी के लिए वो अपने आर्मी के जवानों को भेजता है एरपोर्ट पर और आखिरकार जब यूगांडा की इस एंतबे एरपोर्ट पर प्लेन रुपता है तो उसमें से सारे पैसेंजर उतरते है और उसके बाद ये पूछा जाता है इसमें कौन इसराइली है कौन नौन इसराइली है करीब 116 मसाफिरों को उसी एरपोर्ट के एक टर्मिनल में ले जाकर रखा जाता है इनमेंसे 94 इसराइली सिटिजन थे जो नौन इसराइली थे उनमेंसे ज़्यादा तर लोगों को कहा जाता है कि हम छोड़ रहे हैं और उनको लेकर एक दूसरी फ्लाइट अब वहां से पेरिस के लिए जानी होती है जिसका इंतजाम किया जा रहा है क्योंकि आई जेकर ने छोड़ दिया था लेकिन 116 अभी एंतवे एरपोर्ट पर बंद थे और इसके बाद खैर कैसे मुसात का उपरिशन होता है प्लेइन में वहां पहुंचते हैं इन सारों को छुड़ाते हैं या आपको डिटेल में कहानी सुनाएए लेकिन मैं अब आगे बढ़ों उससे पहले यहीं पर कि 116 को आप रोग लिया है इसमें 94 इसराइली है अब इनी 94 इसराइली में से एक लेड़ी है जिनकी एज उस वक्त उम्र 14 साल थी 74 एल आज की कहानी उनी की है नाम है डोरा बलोच डोरा बलोच एक डुएल सिटिजनशिप उनके पास वो इसराइल की भी सिटिजन थी और ब्रिटन की भी डोरा का जन्म इसराइल में ही हुआ उसके बाद वो वहीं पली बढ़ी लेकिन बेरबाद में उन्होंने जब शादी की तो जो शादी की जिस शक्स है वो ब्रेटिश आर्मी में था और अलरेडी वो चुके ब्रेटिश सिटिजन था तो शादी होते ही डोरा बलोच की वो भी जो है ब्रेटिश सिटिजन हो गई क्योंके हस्बेंड है उनके तीन बेटे भी हुए डोरा बलोच की खासियत ये थी कि डोरा बलोच एक पढ़ी लिखी और कई भाषा, कई जुबान जानने वाली थी वो बड़ी फराटेदार हिब्रू बोलती थी इस्राइली लैंग्विच, अर्बिक, रशियन, जर्मन, इटैलियन, इंग्लिश ये सारी जुबाने, आट-दस जुबाने उनकी धारा परभा बोलती थी तो जब एंतबे एरपोर्ट पर ये प्लेन रुका उसके बाद 116 लोगों को अलग टर्मिनल पर लिज आया गया उन में से एक दोरा बलोज भी थी दोरा बलोज दरसल तेलावीव से उड़ी थी उनको नियॉयॉर्क जाना था उनके छोटे बेटे की शादी थी नियॉयॉर्क और इसलिए वो नियॉयॉर्क जा रही थी अमेरिका लेकिन पता नहीं था कि बीच में टर्रिस्त आएंगे प्लेन हाईजेक हो जाएगा प्लेन हाईजेक हो गया और अब वो यूगांडा में एंतिवे एरपोर्ट पड़ रहा है जो टर्रिस्त थे वो जादातार अर्बी बोल रहे थे और बाकी उन्हें इंगलिश उतनी अच्छी आती नहीं थी अब यूगांडा के लोगों से उनके आर्मी से बात कौन करे तो पूछा गया तो उसमें डोरा बलोच एक इंटर्प्रेटर के तोर पर सामने आई उन्होंने कहा कि हमें कई जुबान आती है तो फिर उन्होंने बात चीत की जो हाईजेकर की मांग थी, वो मांग, बाकी जो चीज़ें थी, खाना, पीने का, सामान अंदर भेजना यह तो एक इंटर्प्रेटर के दोर पर वो मदद कर रही थी हाईजेकर की भी और यूगांडा गवर्मेन्ट से भी बात कर रही थी पतलो इदी अमीन के लोगों से लेकिन कुछ घंटे के बाद अतानक लोरा बलोस की तबिएद बिगड जाती है उन्हें कुछ फूट पाइजिंग भी हुआ और उनके पैर में भी एक अलसर था और उसकी वज़ा से भी उन्हें तक्रीव थी तो जब टर्मिनल पे थी और उनक युगांडा के ऑथरिटी से बात की गई और हाईजेकर से रिक्वेस्ट किया गया एक तो उमर सेवन्टीफोर यह थी कि एक बुजर्ग लेड़ी है तब इत्खराब है कम से कम इसे छोड़ दो तो युगांडा की जो सरकार थी उसने कहा ठीक है हम इनका हॉस्पिटल ले जाते हैं इनका इलाज कराएंगे तो युगांडा के ही शहर कमपाला कमपाला में बाकाइदा एक हस्पिटल में डोरा बलोज को ले जाया जाता है और जो वहां की युगांडा के उसक्त मिनिस्टर आफ हेल्थ हैं उनकी इसमें दखल होती है कि ठीक इसको ले जाओ अब व मुसाद सारी चीजें त्यारी करता है टर्मिनल का नक्षण सारी चीजें थी इसके बाद प्लेन में वहां पे कमांडोस पहुंचते हैं रात के अंधेरे में जो प्लेन था उसके अंदर वो एक काली रंग की मर्सेडीज में भी आते हैं क्योंकि एदी आमीन उसको यूज कर को छुडा लेती हैं और इस लड़ाई में तीन बंधक मारे जाते हैं लेकिन यूगांडा हर्मी के करीब पचास जवानों की मौत हो जाती हैं सारे बंधकों को प्लेन में बिठा कर वहां से मुसाद और इसराइली आर्मी निकलती है और जाते जाते हैं रनवे पे जतने भी फाइटर प्लेन और बाकी प्लेन थे यूगांडा के वो उनको बंब से उड़ा देती हैं तो रात को ये खामोशी से ऑपरेशन हुआ यूगांडा के बड़ी किरकरी हुई और इसराइल की पूरी जुनिया ने तारीफ की कि कैसे दूसरे देश में घुश कर उसने प्लाटाल में उसका इलाग चल रहा है डोरा बलोच अब जब यह लोग पहुंचे अरुधर जो जिन लोगों को पहले छोड़ दिया गया था उनको भी पेरिस ले जाया गया अब गिंती हुई जिनको बचाया गया वहां लेकर गिंती हुई तो पता चला की सारे हैं लेकिन लोरा बलोच के बेटे को मालूम था कि उनकी मान यूसी फ्लाइट में है अब वो लिस्ट देख रहे हैं उनकी माँ का नाम कहीं नहीं है और वो परिशान फिर पता चला कि वो हॉस्पिटल में है तो यूगांडा में उन्होंने फोन किया उस हॉस्पिटल का नंबर लिया और से बात की डॉक्टर ने कहां उनकी ऐसे से प्रॉब्लम थे लेकिन अभी वो ठीक है फिर उसने इस्राइली अपने ओफिशल्स को बताया कि मेरी मां इस प्लेन में यहां नहीं पहुंची है और वो यूगांडा में ही रह गई है यूगांडा अगले दिन जब यह सारा उप्रेशन हो गया था उसके अलड़ी करकरी हो चुकी थी इदी अमीन को बड़ा धक्का लगा था क्योंकि यह उसकी करारी शिकस्त थी अब इदर आया कि सब तो आगए एक उस प्लेन में जो थी होस्टेज डौरा बलोच वो नहीं पहुंची है फिर पता चला कि वो दोरी कि डेथ हो चुकी थी ब्रेटन ने अब अपने हाई कमिशनर युगांडा में उन से संपर्क किया और कहा कि दोरा बलोच के बारे में अब पता कीजिए जो उस वक्त उनके हाई कमिशनर थे मिस्टर एक तो जेम्स हैनिसी और दूसरे जो थे एक सेकंड सेक्रेटरी ब्रेट नहीं है अब ब्रेटिश हाई कमिशन के कमिश्ट हाई कमिशनर और सेकंड सेक्रेटरी हॉस्पिटल पहुंसते हैं वहां जाते हैं बाकाइदा इजाज़त थी हेल्फ मिनिस्टर की तरफ से हॉस्पिटल में उन्हें डोरा बलोच मिलती है लोरा बलोच से उनकी खारियत को कहते हैं कि इस हॉस्पिटल में दोरा बलोच के लिए कुछ अच्छा खाना भीजवा दो फिर डॉक्टर से यह भी बात करते हैं कि जब तक इनके भीजने का इंतजाम नहीं को वहीं कि अच्छे होटेल में शिफ्ट कर दिया जाए क्योंकि उनकी तब ठीक हो रही थी कुछ कि खन्ते के बाद पुराओं टीम के लीजिवा थी दोरा बलोच के लिए एक अच्छे होटेल से खाना पक करायी जाता है और उस खाने को लेकर ब्रेटिश में कुछ अस्टाफ हॉस्पिटल पहुंचते हैं लेकिन हवह हॉस्पिटल पहुंचते हैं दूसरी बार कुछ घं कमिशन से हैं वो कहते हैं फिर भी आप नहीं जा सकते खाना देने के लिए उन्हें मिलने नहीं दिया था कि वह वापस लॉट आते हैं अब इधर डोरा बलोज का बेटा वापस अपनी मां से कॉंटेक्ट कर रहा फोन पर बात भी नहीं और यह उस्पिटल वाले बात नहीं करा रहे हैं उतर जब गिंती हुई तो पता चला डोरा बलोज है नहीं जो लोग लॉट कर आए हैं अब ऐस सरकार अथरिटी अस्पताल परशासन पुलिस कोई मदद नहीं करता अचानक डोरा बलोज गायब हो जाती हैं उसी हॉस्पिटल थे जहांस उनका इलाज हो रहा था तो डोरा बलोज गायब हैं कहीं से खबर नहीं मिल रही और इसी दोरान में अचानक अकले दिन एक चश्म और उसने कहा कि उनकी लाज करीब वहां से 18 किलोमेटर दूर कहीं फेक दिया गया अब उसने कहा लेकिन इसके कोई सबूत नहीं प्रूफ नहीं अब इस मुद्य को बिटिश हाई कमिशन ने फिर उठाया अपने तरीके से बात करनी कोशिश की लेकिन यूगांडा का जवा मामला यूएन में भी उठा था तो यूगांडा लगातार ये कहता रहा कि हमें कोई पता नहीं और डोरा बलोच यहां से जा चुकी और हमने हवाले कर दिया और हमारा उससे कोई लिना देना नहीं लेकिन इधर बिटिश हाई कमिशन ने अपने तरीके से जब जांच की तो पता चला कि वाकई डोरा बलोच गायब है और शायद मार दिया गया है तो फिर ब्रेटेन ने बाकाइदा कहा कि बलोच को या तो तलाश करो या फिर उनकी लाश को तलाश करो लेकिन दोनों चीज़ें नहीं मिल रही थी और इस दोरान में एदी अमी ने ब्रेटिश हाई क एकस्पेल कर दिया अपने देश से अब इदर बलोच मिल नहीं रही नलाश मिल रही है ब्रिटेन को भी घुसा आया उसने पहली बार युगांडा के साथ अपने राजनेक संबन तोड लिया उसने अपने ब्रिटेन जो ब्रिटिश हाई कमिशनर थे युगांडा में उनको व पास जारी रखी अलग-अलग लेवल से उधर इसराइल भी कोशिश करता रहा लेकिन को जानकारी मिली नहीं इस दौरान में हुआ यह कि 1976 की बाते पूरी कहाने तीन साल बीद गया तीन साल के बाद अब युगांडा और तंजानिया के बीद जंक शुरू हो गई और तंज इदी अमीन की सत्ता चली गई 1979 में और जब तंजानिया की फौज पहुंची युगांडा में तो इसी कंपाला के पास तंजानिया की सेना ने उन्हें भी पता था सब कुछ जिस हॉस्पिटल में डोरा बलोज का इलाज चल रहा था उससे ठीक 18 किलोमेटर दूर एक गन्ने का खेट था वहाँ एक लेडी की लाश मिली चेहरा बुरी तरह जला हुआ बाकी कुछ था है नहीं स्रिफ हड्डियां बची थी तो उस गोली सर पे मारी गई थी तो यह कहा गया है कि यह लाश यह डोरा बलोज की है तीन साल के बाद 76 में वह गायब होती 79 में जब तंजानिया यूगांडा में घुचता और उसके बाद वह इस लाश को ढूलता है उनकी फौच और उसके बाद यह बताया जाता तो जब यह पता चलता है तो फिर इसराइल और पता था वो देख के पैचान जाता हूं इसके बाद फिर बाकी फौरंग सी जांच होती है और यह केलियर हो जाता है कि यह लाश असल में बलोज का ही है जब यह पता चल जाता है तो फिर उनके जो बाकी जो भी बचे हुए थे वो सारे हिस्से को इसराइल भेजा जाता है और तेल अवीब में इसराइल की राजधानी में बाकाईदा पूरे राज़ की ए सम्मान के साथ तीन साल के बाद मौत के डौरा बलोज का अंतिम संसकार किया जाता है तीन साल के बाद इस दोरान में बरेटन अब युगांडा के साथ फिर से रिष्टे कायम हुए और उसक बाकुमेंट्स में बाकाइदा इस पूरे घटना के बारे में जिक्र किया गया उसमें कहा गया इस पूरे डोरा बलोज के गायब और उनकी मौत को लेकर कि जब डोरा बलोज के हस्पटाल इलाज के लिए ले जाए गया तब तक वहां डॉक्टर और सारे प्रशासन पुलिस अच्छा ब्यावार उनके साथ कर रहा था सब चौतर साल की बजर्ग थी लेकिन इस दोरान में ऑपरेशन थंडर बोल्ट हुआ यूगांडा आर्मी के पचास लोग मारे गए इदी अमीन बहुत गुस्से में था बंदकों को छोड़ा कर उसके नाक के नीचे से ले जाया गया पूरी दुनिया में इसराइल की तारीफ हो रही थी इदी अमीन को लगा कि ये क्या हो रहा है इसी दोरान में उसे पता चला कि एक इसराइली जो डियुल से पर ब्रिटिश भी है पर उसे ब्रिटिश से मतलब नहीं था उसे था कि इसराइली है ये उसका हॉस्पिटल मिला चल रहा है इदी अमीन को बहुत गुस्सा आया उसने अपने जो लॉयल आर्मी के लोग थे उनको उस हॉस्पिटल में भेजा और कहा जाकर उस लेडी को मार दो जिस दिन ब्रिटिश हाई कमिशन के लोग उससे मिलने गए थे दोरा बलोच से जब उन्होंने कहा था कि खाना ठीक नहीं है फिर उन्होंने खाना लेकर भेजा उसी दोरान में अगले तीन घंटे के अंदर अंदर इदी अमीन के आदेश पर इदी अमीन के हुक्म पर हॉस्पिटल में घुसकर यूगांडा की आर्मी ने डोरा बलोच को सर में गोली मारी थी गोली मारने के बाद उनकी लाश को जो वहां की खुफिया पुलिस है इदी अमीन की उसी की एक गारी के डिकी में लाश को रखा गया और कमपाला में उस हॉस्पिटल से करीब 18 किलोमेटर दूर ले जाकर लाश फेक दिया गया और कभी इसको बताया नहीं गया और हमेशा मना किया गया लेकिन इदी अमीन के खात्मे के बाद इस हाथसे के तीन साल के बाद आखिरकार डोरा बलोच की मौत का सच सामने आया उनकी लाश मिली लेकिन वो कहानी है ये जो आपरेशन थंडर बोल्ड एक कामियाब आपरेशन था लेकिन डोरा बलोच को बचाया नहीं जा सका जो कि इस पूरे आपरेशन में एक तरफ बीच में इंटर्परेटर का का काम कर रही थी और उनकी अफसोस नाक मौत है लेकिन आखिर में राज किये पूरन बाजिया और इनकी बेटी कृतिका बाजिया दोनों बाप बेटी का जनम दिन एक ही होता है कितना अच्छा लगता होगा तो आप दोनों को बहुत बहुत जनम दिन की बढ़ाई और यह UAE में है इसके लावा अरजुल प्रमार की पत्नी पाइल प्रमार जी का भी जनम दिन है तो हैपी बड़े पाइल जी चांदनी राना इनका भी जनम दिन है तो happy birthday चांदनी राना जी और मनमुहन राना जी ने भेजा है इनकी पत्नी है चंडीगर से हनी अफसाना हाश्मी इनका भी आज जनम दिन है happy birthday अफसाना जी और मुहम्मद हाश्मी इनके वाई अब हस्बेंड ने भेजा है इसके लावा डाला राम सनीवाल इनका भी जलम दिना-जी अनुभब भौविक इनका भी आज जलम दिन तो एक-वद्ड़े अनुभवववक और जो इता दत्ता है इनकी मां है और उन्होंने भेजा है तो इस अगें अरूब प्राईन्जलber और इस पढ़ा और इसमें रूमी और शॅमस नाम के दो करेक्टर है मौका मिलेगा तो मैं जरूर पढ़ूँगा प्रान जल्दी थांकियो वेरी मैच आपके मेल के लिए इसकलावा आदश, दिवान और निकेत अगरवाला जिनकी अनिवरसरी है तो आप दोनों को बहुत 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 बढ़ाई प्रियंका कालरा जी लिखती है कि अगर कोट में कोई मामला डिले होता है फैसला आने में टाइम लगता है तो क्या मीडिया इनसाफ नहीं दिला सकती मीडिया के अपनी एक सीमा होती है कई बार ये होता है कि कई चीजों में अगर प्रेशर बनता है तो कुछ चीजों जल्दी हो जाती है लेकिन मेरा यही है कहना कि आखिर वो नौबत क्यों आए कि इंसाफ लेट से हो हमारे जुडिशनल सिस्टम में बहुत सारे सुधार की जरूवत है देखे कब सुधार होता है संदीब गायकवार जी है और अंगाबाद अभी इन्होंने शिफ्ट किया पहले नागपूर में थे तो इन्होंने का अकेले हैं लेकिन कहानी साथ देती है हेमंत गर्ग है भटिंडा से थेंक्यू और इन्होंने कुछ शेर भी भेजा था मुहम्मद अनीश है इसके लावा प्रवीन कुमार सिंग है सोन भद्र से कुछ स्टोरी की फरमाईश की है प्रतीक जाधव जी है अनिल राजेश चौहान है सूरत से मौंट एवरिस्ट की कहानी सुनना चाहते है इसके लावा तोहीद मिर्जा है लकीमपूर खीरी वहां की कोई कहानी सुनना चाहते है इसके लावा समिष्ठा दास गुपता जी है और इनके हस्बेंड समुझवल दास गुपता जी भी जनरलिस्ट है और ये अब PhD करना चाहती है क्रिमिनल साइकलोजी पे all the best समिश्था जी और अमित कुश्वाहा जी है तो आप तमाम लोगों के मेल का और जो कहानिया आपने फरमाईश की है जल्दी पूरी होगी इसी दुआ के साथ आज कहानी में इतना ही अब आपसे मुलाकात होगी कल रात 9 बजे किसी नहीं कहानी के साथ तब तक अपना ख्याल रखेगा